नमस्कार दोस्तों, आज हम आपको लेके आए हैं ऑटोमेटिक फार्म में। हमारे कई दोस्तों ने हमसे कहा था कि सर ऑटोमेटिक फार्म्स की वीडियोस भी अपलोड कीजिए, ऑटोमेटिक फार्म में क्या क्या व्यवस्था होती है। तो दोस्तों आज हम आपको एक ऑटोमेटिक फार्म में लेके आए हैं। तो अभी मैं आपको दिखाता हूँ कि यहाँ ऑटोमेटिक फार्म में क्या क्या व्यवस्थाएं की गई हैं। सबसे पहले तो दोस्तों ऑटोमेटिक फार्म में कूलिंग का देख लीजिए आप। ये इधर कूलिंग पैड लगा रखे हैं, इनमें पानी चलता रहता है दिन भर, जिससे कि ठंडी हवा आगे की तरफ पंखे खींचते तो वो हवा ठंडी होके जाए। और ये हैं दोस्तों निपल्स, निपल लगा रखी हैं यहाँ ऑटोमेटिक पानी के लिए। और ये है दाने का, इनमें दाना ऑटोमेटिक चलता रहता है। दिन में दो या तीन बार ये, तीन ही से चार बार ये दाना डालते हैं इनमें, और वो दाना ऑटोमेटिक सब में आता रहता है। और जैसे ही दाना यहाँ लास्ट तक आएगा तो वहाँ आगे सेंसर लगे हुए हैं दोस्तों, तो वो सेंसर वहाँ तक दाना पहुँचते ही इसको मोटर को अपने आप बंद कर देगा। जिसे यहाँ लास्ट डिब्बे में दाना पहुँचते ही मोटर अपने आप बंद हो जाएगी। यहाँ सेंसर लगा हुआ है दोस्तों। और ये देखिए इन्होंने यहाँ सात फीट की जाली दे रखी है। तो देखिए दोस्तों इधर भी और इधर भी, यहाँ ये सात फीट की जाली दे रखी है और इसको पूरा कवर कर रखा है इन्होंने, हवा लीकेज होने के लिए बिल्कुल भी जगह नहीं छोड़ रखी। और ये एक ब्रॉयलर फार्म है, नीचे इन्होंने अभी कच्चा ही छोड़ रखा है, कोई पक्का फर्श नहीं बनाया, एकदम इक्वली करके रखा है इन्होंने, जिससे कि ऊपर नीचे ना हो। और ये दोस्तों इन्होंने लगाए हैं पार्टीशंस, ताकि हवा ऊपर ना जाए, नीचे नीचे रहे, ताकि कूलिंग अच्छी बनी रहे। ये देखिए दोस्तों यहाँ इन्होंने पार्टीशंस लगा रखे हैं, ऊपर पूरा कवर कर रखा है, नीचे का पाँच फीट की जगह इन्होंने छोड़ी है, पाँच से साढ़े पाँच फीट की जगह इन्होंने नीचे छोड़ी, जिससे कि हवा नीचे नीचे रहे ताकि ऊपर तक ना जाए। और ऊपर दोस्तों फार्म में ऊपर की छत में छत में जैसे हम ये टेंट लगाते हैं तो ये क्या गर्मी के मौसम में गर्म हो जाती हैं, तो इनको ऊपर से कवर करके रखना चाहिए, या तो कोई भूसी या फिर कुछ ना कुछ ऊपर इनके ज़रूर डालना चाहिए, जिससे कि ये गर्म नहीं रहेंगी। तो हमारे टेम्परेचर में काफ़ी फ़र्क पड़ता है दोस्तों। तीन से चार डिग्री का हमारे टेम्परेचर में ऊपर यदि हम कुछ डालते हैं तो उससे तीन से चार डिग्री का टेम्परेचर का फ़र्क पड़ता है। और यदि ऊपर हमारी छत ठंडी रहेगी तो हमें इस पार्टीशंस की भी इतनी ज़्यादा ज़रूरत नहीं होती। यहाँ तो क्या है कि ऊपर अभी गर्मी में कुछ डाल नहीं रखा, इस वजह से ये पार्टीशंस लगाए ताकि हवा नीचे नीचे रहे, ऊपर की गर्म हवा नीचे ना आए। यदि हम पार्टीशन के ऊपर यदि डाल देंगे कुछ भूसी वगैरह तो इसके छत के ऊपर यदि कोई भूसी वगैरह डाल देंगे तो ये गर्म नहीं होगी और टेम्परेचर और भी अच्छे से मेंटेन रहेगा। और यदि हम ये दोनों काम करें कि ये पार्टीशन भी लगाएं और ऊपर छत पे भी कुछ डालें तो हमारा टेम्परेचर दोस्तों वाकई में बहुत अच्छा टेम्परेचर बना के रखेगा ये चीज़। ये देखिए दोस्तों, दो इन्होंने चार पाँच से छः जगह तक इन्होंने ये पार्टीशंस लगाए हैं अपने फार्म में। पूरा इसको एकदम ऑटोमेटिक तरीके से इन्होंने एकदम अच्छे से तैयार करके रखा है। ये यहाँ देखिए दोस्तों, ये पूरी ये जो दाने की और पानी की लाइन है ये कनेक्टेड है, तो ये यहाँ से हम इनको ऊपर और नीचे कर सकते हैं। ये जो पुली वगैरह आपको दिखाई दे रही है, इनसे हम इनको ऊपर नीचे कर सकते हैं। ये है दोस्तों इसका हैंडल। इस हैंडल को घुमाने से ये ऊपर नीचे चलती रहती हैं। और इस चीज़ से हम पानी का लेवल देखते हैं। इसमें हम पानी का लेवल सेट करते हैं ताकि पानी कहीं कम ज़्यादा ना हो या फिर पानी की लीकेज ना हो। यदि इसमें लेवल सेट नहीं होगा तो पानी की लीकेज पक्की होगी, तो यहाँ से पानी का लेवल सेट किया जाता है। ये देखिए दोस्तों, हर लाइन में पानी का लेवल सेट करके इन्होंने रखा है। ये देखिए दोस्तों, अभी इन्होंने अपने फार्म में बर्ड्स डाल रखे हैं और इनकी कूलिंग एकदम बढ़िया कूलिंग चल रही है अभी इनकी, और बर्ड एकदम अच्छे से इनका तैयार हो रहा है, कोई गर्मी की दिक्कत नहीं है। ये देखिए दोस्तों, हम आपको दिखा देते हैं। और अभी मैं आपको दिखाता हूँ जो बड़े पंखे लगा रखे हैं, जो वेंटिलेशन और कूलिंग दोनों का काम करते हैं, वो पंखे मैं आपको दिखा देता हूँ दोस्तों। ये देखिए दोस्तों, इन्होंने लगाए हैं नौ पंखे लगा रखे हैं दोस्तों इन्होंने। ये देखिए, तो ये टेम्परेचर के हिसाब से ऑटोमेटिक चलते हैं। इनमें सेंसर, इनमें भी सेंसर लगे हुए हैं। जिस हिसाब से टेम्परेचर बढ़ेगा तो ये सारे चलेंगे। टेम्परेचर यदि बाहर का टेम्परेचर कम होगा और कूलिंग अच्छी बनेगी तो ऑटोमेटिक ये बंद भी हो जाते हैं और ऑटोमेटिक चालू भी हो जाते हैं।
और वो ये बक्से लगा रखे हैं दोस्तों। देखिए आप, फीड की जो लाइन है, दाने की जो लाइन है, इन पे ये जो बक्से लगाए हैं, यहाँ से ये दाना डालते हैं। अभी इन्होंने दाना ऑटोमेटिक अंदर गोडाउन से मशीन से कनेक्ट नहीं किया है दोस्तों। ये देखिए दोस्तों, यहाँ से ये दाना डालते हैं, तो ये दाना यहाँ से होके और पूरा आगे तक लास्ट तक चला जाता है। अभी इन्होंने ऑटोमेटिक दाना अंदर गोडाउन से कनेक्ट नहीं किया है। जब ये गोडाउन से कनेक्ट हो जाएगा तो मैं आपको अंदर गोडाउन भी दिखाऊंगा कि वहाँ किस तरह की व्यवस्था है, वहाँ दाना कहाँ रहेगा और दाना कैसे यहाँ फार्म तक पहुँचेगा, वो सारी चीज़ मैं आपको दिखाऊंगा दोस्तों। तो वो व्यवस्था होने के बाद दाना वहाँ से मोटर का बटन ऑन करना पड़ेगा और वो मोटर यहाँ तक आगे तक दाना पूरा लास्ट तक पहुँचा देगी। और सेंसर जो लगेंगे वो सेंसर उस मोटर को दाना पूरा आगे तक पहुँचने के बाद अपने आप बंद कर देंगे। और ये देखिए दोस्तों, इन्होंने सपोर्ट के लिए गाटर का इस्तेमाल किया है, गाटर की कंची वगैरह कंची बनवाई है इन्होंने। ये देखिए दोस्तों, मजबूती के लिए इन्होंने गाटर की कंची बनवाई है और साइड में गाटर के पोल लगा के इन्होंने सपोर्ट दे रखा है। ये देखिए दोस्तों, इन्होंने कंचियों का इस्तेमाल किया है। पचास फीट चौड़ा फार्म है दोस्तों ये, और इसकी बर्ड कैपेसिटी है पच्चीस हज़ार बर्ड्स। ये देखिए दोस्तों, हम अभी आपको गोडाउन भी दिखाएंगे और कूलिंग पैड की जो बाहर की व्यवस्था है, बाहर उसको किस तरह से सेट किया है, कैसे उसको कवर करके रखा है, ताकि कूलिंग पैड्स जो हैं, जो इनके पैड हैं, पैड में मिट्टी वगैरह ना जाए, उसके बचाव के लिए इन्होंने क्या व्यवस्था की है वो भी दिखाएंगे दोस्तों। ये देखिए, ये सर्दियों के लिए है, ये भट्टी लगा रखी इन्होंने, ऑटोमेटिक भट्टी। ये भी टेम्परेचर को ऑटोमेटिक मेंटेन करके रखती है। इसके बारे में भी हम आपको बताएंगे आगे, हम जो वीडियो निकालेंगे। ये इन्होंने यहाँ पानी की टंकी लगा के रखी है, कोई भी दवाई वगैरह मुर्गों को लगानी हो तो यहाँ लगाई जाती है। ये देखिए दोस्तों, ये इन लाइंस को ऊपर या नीचे सेट करने के लिए पुली वगैरह लगा रखी है यहाँ। यहाँ दोस्तों ये देखिए, ये इन्होंने दाने के लिए बनवाए हैं। यहाँ से पाइपलाइन आएगी ये जो जगह है यहाँ से पाइपलाइन आएगी, यहाँ और यहाँ, ये दोनों जगह ये पाइपलाइन लगेगी और इनमें दोस्तों दाना रहेगा। यहाँ मशीन लगेंगी और इनमें दाना रहेगा, तो यहाँ से मशीन दाना उठा के सीधा अंदर फार्म तक पहुँचाएगी ऑटोमेटिक अपने आप। और जब दाना जैसे जैसे लाइन लाइनों में वहाँ आगे दाना पूरा होता रहेगा, वैसे वैसे वो जो सेंसर लगे होंगे वो मोटर अपने आप बंद करते रहेंगे। जिस जिस लाइन में दाना पूरा हो जाएगा उस उस लाइन की मोटर अपने आप बंद हो जाएंगी और दाना आगे जाने से रह जाएगा। जिससे कि सेंसर इसलिए लगाते हैं दोस्तों ताकि लाइन दाने की पूरी भर जाए, तो सेंसर होगा तो वो ऑटोमेटिक उसको बंद कर देगा। यदि सेंसर नहीं होगा तो वहाँ दाना गिरने के या फिर दाना ख़राब होने के चांसेस रहेंगे, क्योंकि बिना सेंसर के यदि दाना कंप्लीट हो जाए या तो हमें वहाँ एक आदमी रखना पड़ेगा जो कि उसका ध्यान रख सके, या फिर सेंसर लगाओ। यदि वहाँ कोई नहीं रहेगा और सेंसर भी ना हो तो वहाँ क्या है कि दाना ज़्यादा हो जाएगा, या तो पाइपलाइन टूट जाएगी दाने की, या फिर उसके अंदर ये जो स्प्रिंग आते हैं जो दाने को आगे पहुँचाते हैं वो टूट जाएगा दबाव से। तो दोस्तों इसमें सेंसर लग के और फिर यहाँ दाना डलेगा और यहाँ से पाइपलाइन लगेंगी और वो पाइपलाइन उस दाने को अंदर फार्म तक पहुँचाएंगी। पूरा एकदम ऑटोमेटिक तरीके से इसको बनाया जाएगा और बहुत जल्द ही ये मशीन लगेंगी। तो मैं आपको वो उन मशीनों के बारे में भी दिखाऊंगा कि वो कैसे क्या काम करेंगी, कैसे दाना उठाएंगी, कैसे आगे दाना जाएगा, कैसे वो बंद होती हैं, सेंसर कैसे काम करेगा। तो दोस्तों मैं आपको सारी चीज़ें बताऊंगा, बहुत जल्द यहाँ वो मशीनें भी लग जाएंगी। तो चलिए दोस्तों, मैंने आपको बताया था कि हम पैड्स के बाहर की व्यवस्था देखें, तो अब मैं आपको दिखाता हूँ कि पैड जो लगे हैं उनके बाहर उनकी उनकी मिट्टी वगैरह से बचाव के लिए क्या कुछ लगाया गया, क्या व्यवस्था की। ये देखिए दोस्तों, ये जाली कपड़े की जाली आती है दोस्तों, बहुत ही अच्छी और मजबूत जाली होती है। तो इन्होंने यहाँ चार से पाँच फीट तक इसको बाहर निकाला है, एक छज्जी टाइप दिया है इन्होंने, चार से पाँच फीट इसको बाहर निकाला है। और फिर ये देखिए दोस्तों, पाइप लगा के इन्होंने ऐसे पाइप लगा के पूरा इनको सपोर्ट दे के और फिर ये जाली लगाई है। अब इस जाली से क्या दोस्तों, बाहर हवा चलती है, मिट्टी उड़ती है या फिर कुछ और लकड़ी या कुछ और तीखा उड़ के आता है, तो वो क्या है कि सीधा अब ये जो कपड़े की जाली लगी ये अपना ये बचाव करेगी अंदर पैड का, अंदर पैड तक उसको नहीं पहुंचने देगी, ये अपने तक ही उसको रखेगी। यहाँ ये देखिए दोस्तों, ये पूरा पैड के बचाव के लिए लगाया हुआ है और ये भी नमी पकड़ लेता है। नमी पकड़ने के बाद क्या कि ये भी ठंडा ठंडी हवा को अंदर भेजता है, हवा को ठंडा कर देता है। देखिए दोस्तों, पूरा इन्होंने चारों तरफ पैड को एकदम अच्छे से कवर कर रखा है। मैं आपको इसके अंदर भी दिखाऊंगा, पानी की जो टंकी बनी हुई है उसको, उसमें मोटर जो चलती है, कैसे क्या पानी उठा रही है, कैसे पानी वापस आ रहा है, तो मैं अभी आपको सारा दिखाता हूँ। देखिए दोस्तों, ये देखिए दोस्तों, ये है इसके अंदर की व्यवस्था। ये है पैड, ये देखिए नज़दीक से, ये कागज़ के बने होते हैं दोस्तों, और एल्यूमिनियम की प्लेटों से, एल्यूमिनियम की प्लेट से इनको, लोहे की प्लेट से इनको एकदम पकड़ बना के रखा है। ये देखिए दोस्तों, यहाँ ये ऊपर से ये पाइपलाइन है, ये जो पाइपलाइन है इसमें ये पानी ऊपर से पानी आता है और नीचे वही पानी वापस यहाँ नीचे से होते हुए, और ये देखिए मैं आपको दिखाता हूँ, यही पानी नीचे से होते हुए इस टैंक में आ जाता है दोस्तों। ये देखिए, ये पानी ऊपर इस पाइप के इस पाइप से होते हुए ऊपर जाता है। ये दोनों तरफ इसका कनेक्शन कर रखा है और ये दोनों तरफ से ऊपर जाके और नीचे यहाँ गिरता है, और फिर यही पानी इसमें स्लोप दे रखा है, वापस आके इस टैंक में गिर जाता है। जिससे क्या है कि इसी पानी का बार बार यूज़ हो जाता है, तो ज़्यादा पानी की भी कोई खपत नहीं होती और कोई दिक्कत भी नहीं होती। आजकल वैसे भी पानी की बहुत दिक्कत चल रही है, कुओं वगैरह में या फिर कहीं भी आप देख लो तो हर जगह पानी कम ही हो रहा है, बढ़ नहीं रहा। तो इसमें क्या है कि कम पानी से ज़्यादा फ़ायदा हम ले सकते हैं कि यही पानी दोबारा चलते चलते दोबारा बार बार यहाँ आएगा और ये गीले होते रहेंगे, और जैसे जैसे ये गीले हुए तो बाहर की हवा को ठंडा करके ये अंदर पहुँचाएंगे दोस्तों। देखिए मैं आपको आगे भी दिखाता हूँ। ये यहाँ जो अंदर सबमर्सिबल मोटर लगी है जो पानी को इन पैड तक पहुँचाती है, ये उसका स्टार्टर है, उसको चालू और बंद करने के लिए। और ये एक वाल लगाया है, इसमें जैसे ये पानी आ रहा है तो ये जैसे ही पानी कम होगा तो ये वाल अपने आप बंद हो जाएगा, जैसे ही पानी नीचे जाएगा तो वाल अपने आप बंद हो जाएगा। आगे चलते हैं दोस्तों। ये देखिए इन्होंने पूरा इसको नाली को बाहर तक, ये देखिए पूरा इसको बनाया है बाहर तक, ताकि कहीं भी पानी का वेस्ट ना हो। पानी का पूरा मतलब अच्छा उपयोग किया है इन्होंने, पानी का कहीं भी कोई वेस्ट नहीं हो रहा। ये देखिए दोस्तों, और इस ठंडे पानी से ये देखिए इसका का फ्रीज के रूप में भी ये काम में ले रहे हैं। यहाँ जो लोग काम कर रहे हैं वो फ्रीज के रूप में भी इसका काम में ले रहे हैं। पानी इतना ठंडा हो जाता है, हवा बार बार क्रॉस होती रहती है, पानी बार बार इसमें जा रहा है, तो पानी भी इतना ठंडा हो रहा है कि यहाँ पानी की बोतल भी ठंडा करने के लिए रखी हुई है। काफ़ी ठंडा पानी है दोस्तों।
ये देखिए दोस्तों, पूरा इन्होंने अच्छे से व्यवस्था करके रखा है। और दोस्तों हम बहुत ही जल्द आप तक सेमी ऑटोमेटिक और मैनुअल फार्म की वीडियोस भी आप तक पहुंचाएंगे। दोस्तों हमसे जुड़े रहें, हमारे चैनल को LIKE करें, SUBSCRIBE करें व SHARE करें और अपने साथियों तक भी हमारी वीडियोस पहुंचाएं, जिससे कि उनको भी हमारे वीडियोस से ज़्यादा से ज़्यादा अच्छे से अच्छा फ़ायदा मिल सके, जिससे कि कम लागत में उनका ज़्यादा प्रॉफिट हो सके। दोस्तों हम भी पूरा प्रयास करते रहते हैं कि मतलब हम जितना हो सके आपको अच्छी से अच्छी चीज़ें बताएं, जिससे कि आप अपने PoultryFarm में ज़्यादा व्यवस्था कर सकें और आपकी कॉस्टिंग भी कम रहे। और फिर जैसा जैसा आपको कोई दिक्कत आए तो हम उनका भी सॉल्यूशन आपको ज़रूर बताएंगे दोस्तों।